ट्रोकोडाइल असलामुलकुम नमस्ते शास्त्रीकाल मेरा नाम नजमुल है और आज मैं आपके साथ एक मगरमच के तत्थे और जीवन की कहानी साज़ा करने जा रहा हूँ, आईए वीडियो शुरू करते हैं क्रोकोडाइल एक बड़ा, रूद्र और प्राकृतिक रंगो वाला सरीश्रिप है, इसका लंबाए आमतोर पर 3-6 मीटर होती है, जबकि महिलाओं का आकार थोड़ा छोटा होता है क्रोकोडाइल जलमगर के रूप में जाना जाता है, और यह बड़े जल सनरचनाओं के निकट रहना पसंद करता है, जैसे नदी, झील, और मरुस्थल इसके शरीर का निर्मान शक्तिशाली होता है, जिससे वह अपने शिकंजे को मजबूती से पकड़ सकता है इसके दाग भी तेज होते हैं और उनमें तेज दाड़ होती है जो उसे शिकार करने में मदद करती है क्रोकोडाइल एक अव्यवस्थित खाने वाला है, जो बहुत सारे प्रानियों को खाने के लिए पसंद करता है इसका आहार में मुख्य रूप से मचली, पक्षी, चंगो और नहरी जीवों को शामिल होते हैं यह एक शक्तिशाली स्वतंत जीव है, जो अपने भूजन को पकड़ने और उसे आहार पोशन करने के लिए अपने शिकंजे का इस्तिमाल करता है यह जानवर अपनी शिकारी को अचानक पानी में दुबो कर मार देता है और उसे नीचे ताल आपके तल में ले जाता है जहाँ वह अपना खाना सामगरी को चबाता है क्रोकोडाइल एक जीवन काल बड़े समय तक जीने की क्षमता रखता है यह जीवन्यापन करने के लिए कई वर्षों तक उबले हुए धरातल पर रह सकता है जब उसे खाने की आवश्यक्ता नहीं होती है क्रोकोडाइल में प्रजनन विशेशताय होती है महिलाइ अपने अंडे को जमीन में दबा देती है और उन्हें जागरत करने के लिए धरातल के पास रखती है जब अंडे खुलते हैं तो मा अपने बच्चों की रक्षा करने के लिए उन्हें पानी में ले जाती है क्रोकोडाइल एक सोलिटरी जीव है और आमतोर पर अकेला रहता है यह अपने क्षेत्र को अपनी हीमत से रखने के लिए संकटकारी हो सकता है और अपनी खाने की स्थापना पर नजर रखता है क्रोकोडाइल एक अत्यधिक आफधार प्राक्रतिक जीवनशैली का अनुसरन करता है यह दिन के समय अक्तूबर से मार्च तक सुनसान और नदी किनारे के निकट जलमगर के रूप में रहता है और उशाकाल में धरातल पर धरना देता है क्रोकोडाइल एक जीव शिकारी है और वारवार अपने शिकार के लिए धारना बनाता है यह जलमे छिपकर अपनी शिकार का इंतजार करता है और धारना में उभर कर तेजी से दोड़कर अपने शिकार को पकड़ लेता है क्रोकोडाइल अपने जीवनकाल में कई जोखिमों का सामना करता है प्राकृतिक शिकारियों, इंसानी हमलों, जल्वायों परिवर्तन और परियावरनिय बदलाव के कारण इसका सनरक्षन महत्वपूर्ण है क्रोकोडाइल एक प्राचीन जीव है जो प्रिथवी पर करीब 200 मिलियन वर्षों से रह रहा है इसकी प्राकृतिक शक्ती, उच्छ समारोह और जीवनकाल की लंबाई उससे एक अध्वितिय जीव बनाती है क्रोकोडाइल एक प्रबल और प्रभाव शाली जीव है जो प्रिथवी की जीवन शैली की अनुपमता को प्रकट करत ता है, इसकी सामरिक्ता, संकटकारी स्वभाव और बड़ी आकांक्षा उसे अपने पर्यावरन में आदान प्रदान करने के लिए सशक्त और प्रभावी बनाती है क्रोकोडाईल एक मान संयुक्ति प्रेशी है, जिसका मतलब है कि वह जलमे और धरातल पर दोनों स्थानों पर अच्छी तरह से अनुकुलित हो सकता है यह उचतम स्थान रखने के लिए धारना बना सकता है और जलमगर के रूप में उसकी विशेश्थाओं का उप्योग कर सकता है क्रोकोडाईल जीवन शेली में संयुक्ति प्रेशी और अकेला पन दोनों के गुन होते हैं यह एक अकेला रहकर अपनी शिकारी को मारने के लिए कुशल होता है लेकिन ये भी समुदाय के साथ संघटित होकर अपने क्षेतर की रक्षा करने में सक्षम होता है क्रोकोडाईल की जीवन शेली में सयमित्ता, धर्य और ध्यानयोग दिखते हैं ये धीरे धीरे शिकारी के पास निकरता बढ़ाता है, शांत रहकर अपने लक्षे की प्रतीक्षा करता है और उच्च समय पर अपने हमले को सफल बनाता है क्रोकोडाईल एक अध्वितिय और प्रबल जीव है, जिसका जीवन शेली उसे उन्नती, सफलता और सुरक्षा की दिशा में ले जाती है इसकी धारनाक्षामता, संकटकारिता, उच्च अभिरुची और प्राक्रितिक गुनवत्ता उसे अपने पर्यावरन में एक महत्वपून स्थान देती है इसकी जीवन शेली और उसके अध्वितिय तत्वों को अध्ययन करने से हमें प्राक्रितिक जीवन की महत्वपून सीखे मिलती है जहां सयम, संघटना, धर्य और समर्पन की महत्वता समझने को मिलती है प्रोकोडाइल हमें ये याद दिलाता है कि प्रकृती के साथ मिलजूल कर रहना, उसे समर्पित रहना और अपने पर्यावरन की सुरक्षा करना हमारी जिम्मेदारी है अगर आप मेरे वीडियो को पसंद करते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद